Hello friends, welcome to IAS Hindi. I hope you all are doing great. बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के इस लेक्चर सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगी कि हमारे जो पिछले कुछ वीडियोस थे उसमें आवाज़ से संबंधित कुछ समस्याएं आ रही थी। हमने कोशिश की है कि अब आपको वो परेशानी ना हो। और एक और चीज़ जो मैं आपसे कहना चाहूँगी वो ये कि जब आप किसी वीडियो को शेयर करते हैं, लाइक करते हैं या कमेंट करते हैं तो उससे हमें एक मोटिवेशन मिलती है कि हम आगे भी आपके लिए वीडियो बनाते रहें। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और उसे शेयर करें। एंड क्योंकि एक लेक्चर सीरीज़ है तो इस लेक्चर सीरीज़ के जितने भी पुराने लेक्चर्स हैं वो हमारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं, आप उसे जाके देख सकते हैं ताकि आपको आगे की सीरीज़ समझने में आसानी हो। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और आज का जो हमारा लेक्चर सीरीज़ है वो इकोनॉमिक सर्वे के चैप्टर सेवन से लिया गया है, जो कि संबंधित है एनर्जी सेक्टर से। इस चैप्टर में मेनली बिहार सरकार कहाँ पे कितना खर्च करती है, बहुत सारे डेटा डेटाज हैं, फिगर्स हैं जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। हम मेनली उन्हीं चीज़ों को एक्सट्रैक्ट करके डिस्कस करेंगे जो प्रीलिम्स और मेन पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जैसे कि कुछ डेटाज हैं जो प्रीलिम्स में अक्सर पूछे जाते हैं, कुछ स्कीम्स हैं जिसका उपयोग हम मेंस में कर सकते हैं, तो हमारा मेनली फोकस वहीं पे होगा। तो सबसे पहला चीज़ जो हमारे लिए यूज़फुल है वो ये कि बिहार में अवेलेबिलिटी ऑफ पावर का क्या स्टेटस है। तो 2018-19 के आंकड़े दर्शाते हैं कि तीन ज़िले जो शीर्ष स्थान पर है बिजली कंजम्पशन के मामले में, बिजली खपत के मामले में, वो है पटना, गया और नालंदा। और वहीं अगर हम बात करें कि सबसे नीचे के तो कौन से तीन ज़िले हैं तो उसमें सबसे पहला स्थान आता है शेखपुरा का, फिर अरवल का और शिवहर का। तो सबसे अच्छा ज़िला बिजली खपत के मामले में कौन सा है? पटना। और सबसे नीचे में कौन सा है? शेखपुरा। अगर हम वही बात करें तो बिजली की खपत में सबसे अधिक वृद्धि दर्ज करने के मामले में सबसे पहले स्थान पे कौन सा जिला है, तो यहाँ पे नाम आता है नवादा का। तो यहाँ पे तीन चीज़ जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो ये दैट कि the most prosperous district in term of power consumption is Patna, bottom district is Sheikhpura and highest growth rate of power consumption is in Nawada. Okay, तो हमारे लिए ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि बिहार में पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन कितनी है, प्रति व्यक्ति खपत कितनी है। तो 2017-18 में जो ये प्रति व्यक्ति खपत थी वो 280 किलो वाट आवर थी, ये बढ़ के 2018-19 में 311 हो गई है। bpsc का ये ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि वो करेंट से ज़्यादा पास्ट के डेटाज में इंटरेस्ट रखती है। तो आप पिछले साल का और इस साल का दोनों यही फिगर याद करके जाएं। और कितनी बार ये डिफरेंस भी पूछ लेती है, तो वो अगर आपको पिछला और अभी का याद है तो आप डिफरेंस ईजिली निकाल सकते हैं। तो 2018-19 में प्रति व्यक्ति खपत बिहार में कितनी रही है? 311 किलोवाट आवर।
अब हम कुछ प्रोग्राम्स जो पावर सेक्टर के लिए बिहार सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो बिहार में संचालित हो रहे हैं, उनके बारे में एक ओवरव्यू चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि इसका इम्पोर्टेंस हमारे लिए मेंस पर्सपेक्टिव में हो जाता है। तो जो अभी चार इम्पोर्टेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के जो स्कीम्स जो बिहार में चले रहे हैं अर्बन और रूरल एरियाज़ में, उसमें सबसे पहला नाम आता है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना का। ये जो योजना है ये मेनली फोकस करती है कि 100% इलेक्ट्रिफिकेशन रूरल इंडिया को प्रोवाइड किया जा सके। और आपको मालूम है कि बिहार में जो रूरल सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है, रूरल पॉपुलेशन वो 88.7% है। तो इस लिहाज से देखिए तो ये स्कीम और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ना सिर्फ बिजली की उपलब्धता, साथ ही साथ दीनदयाल उपाध्याय योजना का जो उपयोग है हम अपने मेंस आंसर राइटिंग में एग्रीकल्चर के क्षेत्र में भी कर सकते हैं, जहाँ पे वाटर का जो जस्ट यूज़ होता है, जब हम उस तरह के क्वेश्चंस को आंसर करते हैं जहाँ पे वाटर सेविंग या फिर वाटर स्कारसिटी इस तरह के जो टॉपिक्स आते हैं, वहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा कौन कौन से स्कीम लिए गए हैं वहाँ पे भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना agricultural and non agriculture feeder को अलग अलग कर देती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब किसानों को सब्सिडी पे बिजली मिलती है तो उन्हें ऐसे लगता है कि अच्छा सरकार का ही तो है, तो पानी चल रहा है तो चल रहा है, बिजली का खपत हो रहा है। इससे ना सिर्फ बिजली का जहाँ पे पहुँच होना चाहिए वहाँ पे वो बिजली पहुँच नहीं पाती, जिन लोगों को ज़रूरत है उन्हें बिजली मिल नहीं पाती और यहाँ पे ये बेफालतू का खर्च हो रहा है। तो अगर इलेक्ट्रिकल और नॉन इलेक्ट्रिकल फीडर को अगर हम अलग अलग कर देंगे तो इससे क्या होगा कि डिमांड सप्लाई का जो मिसमैच है उसको हम कवर कर सकते हैं। सेकेंड थिंग, जहाँ पे बिजली का खपत होता है, पानी का भी खपत हो रहा है, उससे क्या होता है कि वाटर लॉगिंग होती है, साल्ट का जो होता है वो कंसंट्रेशन मिट्टी में ज़्यादा बढ़ जाता है और आगे चल के वही भूमि जो है वो बैरन बन जाती है। तो अगर हम लॉन्ग टर्म में देखें तो वाटर कंजर्वेशन हो रहा है, सॉइल कंजर्वेशन हो रहा है, साथ ही साथ इलेक्ट्रिक का जो है वो जस्ट यूज़ भी हो रहा है। तो दीनदयाल उपाध्याय का जो मेन मकसद है वो ये कि ग्रामीण इलाकों में इलेक्ट्रिफिकेशन को प्रोवाइड करना, दूसरा electrical and non agriculture feeder को अलग अलग करना। दूसरा स्कीम जो इम्पोर्टेंट है वो ये integrated power development scheme IPDS, समेकित विद्युत विकास योजना। ये जो योजना है ये मेनली फोकस करती है कि किस तरह से बिजली उत्पादन, डिमांड सप्लाई मिसमैच को दूर किया जाए आईटी की सहायता से। किस तरह से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है बिजली पहुंचाने का उसको आईटी इनेबल्ड किया जाए, किस तरह से डिमांड सप्लाई का जो मिसमैच है उसको कम करने के लिए आईटी की सहायता ली जा सके और किस तरह से ट्रांसफार्मर, फीडर, मोटर जो है इन सबको ठीक किया जा सके बाय न्यू टेक्नोलॉजी।
हमारा थर्ड जो स्कीम है वो है प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, यानी कि सौभाग्य योजना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है और इस पर एक पर्टिकुलर वीडियो अलग से बनाया जा सकता है, पर यहाँ पे हम इसको बहुत ही ब्रीफली डिस्कस करेंगे। हमें मालूम है बिहार सरकार का एक सात निश्चय योजना चल रहा है जिसके अंतर्गत हर घर बिजली एक निश्चय है। तो इसीलिए बिहार सरकार ने, बिहार सरकार में जो ऑलरेडी एक स्कीम चल रही थी मुख्यमंत्री विद्युत संबंध निश्चय योजना, उसको सौभाग्य में मर्ज कर दिया है और जो बिहार सरकार का जो टारगेट था बिजली प्रोवाइड करवाने का, उसको उन्होंने टाइम से पहले ही पूरा कर लिया है। इसमें मेन टारगेट किया गया था एपीएल फैमिलीज़ को। होता क्या था कि जो बीपीएल फैमिलीज़ होती थी उन्हें तो बिजली मिल जाती थी दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना के तहत, पर जो एपीएल फैमिलीज़ थी उन्हें बिजली नहीं मिल पाती थी। तो जो भी विलिंग फैमिलीज़ हैं, जो भी चाहती है कि उन्हें बिजली मिले, उन्हें सौभाग्य योजना के तहत बिजली प्रोवाइड की जाती है। जो फोर्थ प्लान है हमारा वो है special plan backward regions grant fund, विशेष योजना पिछड़ा क्षेत्र अनुदान निधि। बिहार के जो ऐसे इलाके हैं जो बहुत ही पिछड़े हैं, वहाँ पे जो बिहार सरकार के द्वारा जो स्कीम चलाई जा रही है उसको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा फंड प्रोवाइड किया जा सकता है, किया जाता है, ताकि जो जो रीजनल इम्बैलेंस है इसको दूर किया जा सके और वो अच्छे से फंक्शन कर सके। ठीक है, यहाँ पे हमने कुछ स्कीम्स को डिस्कस किया, चलते हैं आगे। और अब हम बात करने वाले हैं कि बिहार में पावर जनरेशन होता कितना है, कौन से सेक्टर का सबसे ज़्यादा योगदान है और कौन से सोर्सेज से होता है। तो अगर हम बात करें total generation capacity of power in Bihar as of March 2019, तो ये है 4767 मेगावाट। ओके, सबसे ज़्यादा जो बिजली का उत्पादन है वो कहाँ से होता है? Coal based thermal power plant से होता है 82%। सेकेंड स्थान हमारा आता है जल विद्युत से, हाइड्रो पावर से 11%, और जो रिमेनिंग जो बचता है वहाँ पे नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से होता है बिजली का उत्पादन, जो कि है 7%। आगे के जो ग्राफ हैं उससे आपको ज़्यादा आसानी होगी समझने में। मार्च 2019 तक राज्य में 4767 मेगावाट बिजली विद्युत की जो है वो उत्पादन क्षमता थी बिहार में। इसमें जो है वो 82 फीसदी जो है वो कोयला आधारित ताप विद्युत से थी। तो सबसे ज़्यादा जो विद्युत उत्पादन बिहार में वो कौन से क्षेत्र से होती है? कोयले से होती है, यानी कि ताप विद्युत से। उसके बाद सेकेंड पोजीशन पे आता है जल विद्युत, जो कि 11%, और सबसे जो रिमेनिंग है 7% वो होता है नवीकरणीय से। अब हम अगर स्वामित्व की बात देखें, मतलब कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो सबसे ज़्यादा बिज-, बिजली उत्पादन करता है, तो उसमें जो है वो केंद्रीय क्षेत्र जो है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो सबसे ज़्यादा 86 फीसदी जो हिस्सा है वो केंद्र का है। उसके बाद जो सेकेंड नंबर पे है वो निजी एवं स्वतंत्र विद्युत उत्पादक आते हैं, इनका जो हिस्सा है वो 13% है। और सबसे लास्ट में आता है राज्य सरकार, जिसका जो हिस्सा है वो एक फ़ीसदी है। तो सबसे ज़्यादा बिजली उत्पादन में जो हिस्सा है अगर स्वामित्व के हिसाब से देखें तो वो किसका है? केंद्रीय क्षेत्र का। और सबसे ज़्यादा बिजली उत्पादन कहाँ से होता है? तो ताप विद्युत से। और टोटल विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है? Four seven six seven megawatt.
अब हम बात करते हैं कि कौन कौन से पावर प्लांट हैं जो बिहार में अभी भी संचालित हो रहे हैं। जब बिहार और झारखंड का पार्टीशन हो गया था 2000 में, तो उसके बाद बिहार में सिर्फ दो थर्मल पावर प्लांट बचे थे, एक बरौनी में और एक खंटी बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड। अभी जो है तीन और आ गए हैं, नबी नबी नगर स्टेज वन प्लांट जो कि औरंगाबाद में है, उसके बाद एक पावर प्रोजेक्ट है जो बक्सर में है और एक है जो बांका में है। तो दो जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है बरौनी और कंटी। इससे एक सवाल पूछा भी गया था प्रीलिम्स में। एक और जो स्कीम है जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो है उदय उज्ज्वल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना, उदय स्कीम। अगर आप लोगों ने 63rd bpscmains का पेपर देखा है तो आपने देखा होगा कि एक स्कीम से रिलेटेड सवाल पूछा था, वो उदय से ही पूछा था। तो इसमें क्या होता है ना कि जो बिजली पावर डिस्ट्रीब्यूशन का जो कंपनियां जो काम करती है उसको हम डिस्कॉम्स बोलते हैं, वो जो है वो घाटे में चल रही थी, तो उनको रिलीफ प्रोवाइड करने के लिए यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा ये स्कीम चलाया गया था। तो ये स्कीम जो है मेनली इसी से रिलेटेड है। तो सवाल इस तरह से फ्रेम हो सकता है कि कौन से मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया गया था, क्या इसका ऑब्जेक्टिव है, तो इस तरह की चीज़ें पूछी जाती है। एक और स्कीम जो चल रही है वो है रिकंडक्टिंग स्कीम। इसमें क्या है कि एक तरह से रिनोवेशन एंड मॉडर्नाइजेशन का काम हो रहा है। जो पुराने जो ओल्ड और पुराने जो कंडक्टर्स, पोल्स ये सब हैं, उन सबको हटा के नया इसको लगाया जा रहा है। ठीक है, तो ये दो स्कीम है जो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं यहाँ पे। अब हम बात करते हैं Bihar renewable energy development agency BREDA के बारे में। आप सभी को मालूम है, हमने अभी ही देखा है कि बिहार में जो विद्युत उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा ताप विद्युत से होता है और ताप विद्युत के कुछ ड्रॉबैक्स हैं जैसे कि पॉल्यूशन, उसके बाद एक तो फिस्कल डेफिसिट बिहार सरकार पे बहुत ज़्यादा पड़ जाता है और इसका जो कोयला का जो दाम होता है वो काफ़ी वोलेटाइल है, बढ़ता घटता रहता है और इससे हमारा फिस्कल डेफिसिट भी इम्पैक्ट होता है, इन्वायरमेंट भी इम्पैक्ट होता है और ये सस्टेनेबल भी नहीं है हमारे फ्यूचर के लिए। तो हमें कुछ ऐसे सोर्सेज की तलाश करनी चाहिए जो हमारे लिए यूज़फुल हो, सस्टेनेबल हो, इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो। तो यहाँ पे जो नज़र हमारा सबसे पहले पड़ता है वो पड़ता है नवीकरणीय ऊर्जा पे और इसी को प्रोत्साहन करने के लिए बिहार सरकार के द्वारा इस एजेंसी की स्थापना की गई थी, Bihar renewable energy development agency BREDA, नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभिकरण। इसमें क्या है कि जितनी भी परियोजनाएं हैं उन सबको एक तरह से सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है, सब्सिडी दी जाती है, धनराशि उपलब्ध कराई जाती है। उनके विकास के लिए जितनी भी चीज़ें राज्य सरकार कर सकती है इन सब करने का प्रयास किया जाता है। अब हम बात करेंगे कि नवीकरणीय ऊर्जा के बाद हम बात करते हैं कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर कॉरपोरेशन के लिए बिहार ने कौन-कौन से कदम उठाए हैं। तो सबसे पहले तो यही कि Bihar state hydro electric power corporation संस्था है जो जल विद्युत से रिलेटेड जितनी भी पावर कंजम्पशन है उन सारी चीज़ों को देखती है, एक्सप्लोर करती है कि कौन से एरियाज़ है जहाँ जिस चीज़ को एक्सप्लॉइट किया जा सकता है।
अभी जो है अगर हम बात करें करेंट की तो तेरह माइनर हाइड्रल प्रोजेक्ट जो है बिहार में वो करेंटली ऑपरेशनल है, मतलब संचालित हो रहे हैं। और इनकी जो टोटल जो क्षमता है, जो कैपेसिटी है इनकी पावर जनरेशन की, वो है 54.3 मेगावाट। तो टोटल कितने हाइड्रल प्रोजेक्ट बिहार में अभी ऑपरेटिव हैं, संचालित है? तेरह। टोटल कैपेसिटी कितनी है इनकी? 54.3 मेगावाट। कुछ ये तेरह हैं, इनके सारे के नाम हमें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, पर कुछ के नाम हमें याद रखने की आवश्यक है और ये पूछा भी गया है प्रीलिम्स में, तो एक बार ही हम नज़र दे लेते हैं। सबसे पहला और सबसे पुराना जो है वो है कोशी हाइड्रल पावर स्टेशन। ये 1970-78 के टाइम पे कमीशन किया गया था और ये सबसे पुराना है, इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद आता है eastern Gandak canal hydro electric project. ये वाल्मीकि नगर वेस्ट चंपारण में है और इसको कमीशन किया गया था 1996-97 के दौरान। उसके बाद Son western link canal hydro electric project है, ये 1991-92 के टाइम पे इसको कमीशन किया गया था। और ये सोन आपको पता है, आप नदी का उद्गम क्षेत्र, इससे भी आप गेस कर सकते हैं कि ये रोहतास ज़िले में है। इसी तरह से बहुत सारे हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हैं, हमें सबका नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट है जिसका नाम हमें याद रखने की ज़रूरत है, जैसे कि ये त्रिवेणी लिंक कैनाल, इसके बारे में bpsc ने सवाल पूछा हुआ था कि ये कौन से नदी पे है एंड कौन से ज़िले में है, सॉरी, तो ये कौन से ज़िले में है? वेस्ट चंपारण में है। Again west and east Champaran confusing है, तो बी स्पेसिफिक ये कहाँ पे है? ये वेस्ट चंपारण पे है। अब इस चैप्टर से संबंधित कुछ सवाल हैं, ऑलमोस्ट दस, जिन्हें हम एक नज़र देख लेते हैं कि हमने अभी तक कितना कुछ समझा है। ओके, तो सबसे पहला जो हमारा सवाल है वो है, in the year 2018-19 three most prosperous district in terms of power consumption were. 2018-19 में बिजली की खपत के मामले में तीन सबसे समृद्ध जिले कौन से थे बिहार में? तो हमारा ऑप्शन है पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, अरवल, शहर, नवादा, औरंगाबाद, सिवान, पटना, औरंगाबाद, नालंदा। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है पटना, गया, नालंदा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2018-19 में बिजली की खपत के मामले में बॉटम डिस्ट्रिक्ट कौन सा रहा है बिहार में? ऑप्शंस हैं शेखपुरा, अरवल, शहर, नवादा। तो हमें मालूम है हमारा करेक्ट आंसर है शेखपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2018-19 में the district which has recorded the highest growth rate of power consumption was, वो कौन सा जिला है जिसने बिजली की खपत में उच्चतम वृद्धि दर हासिल की है? ऑप्शंस हैं नवादा, औरंगाबाद, सिवान और सारण। तो सही आंसर है नवादा।
Next question, per capita energy consumption in the year 2018-19 in Bihar. प्रति व्यक्ति ऊर्जा खपत कितनी रही है बिहार में? तो ऑप्शन है हमारे 258 kilowatt hour, 272 kilowatt hour, 280 kilowatt hour, 311 kilowatt hour. हमें मालूम है हमारा सही आंसर है 311 किलोवाट आवर। पिछले साल कितनी रही है? 280। Total energy generation capacity of power as on March 2019 of the state of Bihar was. Bihar राज्य के लिए मार्च 2019 तक बिजली की कुल उत्पादन क्षमता कितनी रही है? 4767 megawatt, 3546 megawatt, 4656 megawatt, 3245 megawatt. हमारा सही आंसर है 4767 megawatt. Next question, Nabinagar stage one plant project is located in which district? Nabinagar stage one plant project कौन से जिले में स्थित है? हमारे ऑप्शंस हैं औरंगाबाद, सारण, नालंदा, पटना। सही आंसर है औरंगाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many minor hydel projects that are currently operational in the state of Bihar with a total installed capacity of 54.3 megawatt. Bihar राज्य में वर्तमान में 54.3 मेगावाट की कुल स्थापित क्षमता वाली कितनी छोटी पनबिजली परियोजनाएं संचालित हैं? ऑप्शंस हैं 10, 11, 12, 13। कितनी हैं? 13। Eastern Gandak canal hydro electric project is in which district of Bihar? पूर्वी गंडक नहर जल विद्युत परियोजना बिहार के कौन से जिले में स्थित है? ऑप्शंस हैं सुपौल, सारण, ईस्ट चंपारण, वाल्मीकि नगर, वेस्ट चंपारण। तो हमें पता है ये कहाँ है? वाल्मीकि नगर वेस्ट चंपारण में। Kosi hydel power station Birpur was commission during which year? Kosi पन बिजली स्टेशन बीरपुर ये कौन से ईयर में के दौरान ये चालू किया गया था? 1960 70, 1970 78, 1990 1999, 1985 टू 1990। तो हमारा सही आंसर है 72 78 के दौरान। अब हमारा नेक्स्ट सवाल है, Triveni river canal hydro electric project is in which district? Triveni link नहर परियोजना किस जिले में स्थित है? पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज एंड बक्सर। ये हमारे स्थित है वेस्ट चंपारण में। एक सवाल है जिसका जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि Triveni river link canal hydro electric project जो है वो कौन से नदी पे स्थित है। जिला तो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया, ये कौन से नदी पे स्थित है आप ये मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो। मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much for this discussion.